नमस्कार, news India देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ Pooja Mohan Pandey. News room live में हम आपको बताएंगे दिन भर की वो तमाम खबरें जिनसे सीधा सरोकार आपका है।
नमस्कार, आपके साथ मैं हूं चारुल शर्मा। अगले एक घंटे हम आपको बताएंगे हर बड़ी खबर और उसी के साथ हमारे सहयोगी हर अपडेट के साथ हमसे जुड़ने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं न्यूज रूम लाइव की इस वक्त की सबसे बड़ी खबर के साथ, जो कि झारखंड से आ रही है। झारखंड में आज चंपाई सरकार का फ्लोर टेस्ट चल रहा है। बड़ी खबर, झारखंड विधानसभा में फ्लोर टेस्ट चल रहा है। पूर्व सीएम हेमंत सोरेन ने भी इसमें हिस्सा लिया है। कोर्ट के आदेश के बाद इसमें हिस्सा लेने पहुंचे हेमंत सोरेन। पूजा।
तो आपको बता दें कि हेमंत सोरेन ईडी की गिरफ्त में है, इस समय गिरफ्तार हैं, लेकिन कोर्ट की इजाजत के साथ पूर्व सीएम हेमंत सोरेन ने हिस्सा लिया है फ्लोर टेस्ट में और अब से कुछ ही मिनटों बाद फ्लोर टेस्ट शुरू हो जाएगा। अमर कुमार बाउरी इस समय सभा के अंदर बोल रहे हैं। नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ग्लेन जोसेफ के सवालों का जवाब दे रहे हैं। अमर कुमार बाउरी।
रहते हुए किसने जेल भेजने का काम किया? देश के अंदर चाहे ओम प्रकाश चौटाला हो, कोई एक अपवाद नहीं है। हेमंत जी, अगर यदि बीजेपी की सरकार नहीं रहती तो इतना दिन आपको रहने का मौका मिलता क्या? इतना दिन मौका मिलता क्या? जिस तरह से यहाँ के लोगों को भ्रष्टाचार के कारण यहाँ के लोगों की हत्याएं हो रहे हैं, लॉ एंड ऑर्डर को खराब कर रहे हैं।
चलिए अमर बाबू आगे बढ़े।
उसे महोदय अभी वो लोग 20-20 मिनट बोला, हम अकेले बोल रहे हैं, अकेले
नहीं आपको भी बोल रहा है, इसीलिए आपसे पूछ रहे हैं हम।
एक मिनट बोलने दिया जाए, बोलने दिया जाए महोदय, थोड़ा बोलने दिया
अब जल्दी करिए, अब आगे बढ़ेंगे जल्दी। और एक बाध्यता है जो बाद में बता देंगे, इसीलिए हमने इस बात को आपके समक्ष रखा।
महोदय, हम लोगों को भी बोलने दिया।
अच्छा, फिर ना हम लोग मिलेंगे, फिर मिलेंगे, आप बोलेंगे, सबका सुनेंगे, क्या दिक्कत है, सबको बोलने का मौका देंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। चलिए चलिए।
महोदय, कांग्रेस की तासीर को समझिए, कांग्रेस की तासीर को समझिए। कांग्रेस कभी नहीं चाहता है कि यहाँ के लोगों का भला हो। क्यों? क्योंकि कांग्रेस की बुनियाद ही देश के गुलामी को पुख्ता रखने के लिए हुई थी। 1885 में ए.ओ. ह्यूम एक बाहरी व्यक्ति ने कांग्रेस की स्थापना करी थी और उसने रखा था कि देश में गुलामी कैसे, जो धरती आबा बिरसा मुंडा, जो तिलका मांझी, जो फूलो झानो का आंदोलन था, उस आंदोलन के तपिश से वो इतने डर गए थे, इतने डर गए थे कि चीरकाल तक अंग्रेजों का शासन ना रहे। ये जानते हुए कि पिछले डेढ़ दौर से कैसे कांग्रेसियों के माध्यम से हम शासन करें, ये देश विरोधी,
आप लोग अपने वक्तव्य में बातों को काटेंगे, आप लोग अपने वक्तव्य के दौरान बात को काटेंगे। बैठ बैठ माननीय सदस्य, बैठ बैठ बैठिए।
ये देश विरोधी कांग्रेस और ये देश विरोधी कांग्रेस, ये देश विरोधी कांग्रेस, ये राष्ट्र विरोधी कांग्रेस, ये झारखंड विरोधी कांग्रेस, इस कांग्रेस ने हमारे अमर शहीदों के झारखंड को बनने का मौका नहीं दिया।
आप लोग अपने वक्तव्य में बात को काटेंगे। बैठ अनुप जी, बैठ बैठ बैठिए अनुप जी, बैठिए।
महोदय, झारखंड किसने बनाया? अटल बिहारी वाजपेयी जी ने बनाया, भारतीय जनता पार्टी ने बनाया, इनको मालूम होना चाहिए। आज पूरे देश के अंदर जनजातीय भाइयों को स्थापित करने का अगर काम, एक मिनट महोदय बोलने दिया जाए थोड़ा सा।
चलिए चलिए चलिए।
चलिए बात करते हैं उत्तराखंड की। उत्तराखंड में विशेष सत्र बुलाया गया है और 2 दिवसीय इस सत्र में सबसे अहम एजेंडा सरकार का यही है कि वो ucc को पास करा पाए। कल सदन के पटल पर ucc को पेश किया जाएगा। दरअसल एक ड्राफ्ट तैयार किया गया था जिसमें लगभग 2.5 लाख सुझाव जो हैं वो मांगे गए और इन 2.5 लाख सुझाव के दौरान लगभग 30 बैठकें हुई। 740 पन्नों का ड्राफ्ट जो है वो मुख्यमंत्री pushkar singh dhami को सौंप दिया गया है। आज पहला दिन था जिस दौरान दिवंगत विधायक जो है उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। सदन में कल ucc पेश कर सकती है धामी सरकार।
विधानसभा सत्र का आगाज हो गया है, विशेष सत्र का आगाज है ये, और माना जा रहा है कि कल ucc बिल को पेश किया जाएगा। आपको बता दें कि 2.5 करोड़ के करीब सुझाव मांगे गए थे, जिनमें 4 वॉल्यूम्स में रिटायर्ड जस्टिस रंजना देसाई ने यह रिपोर्ट, ये ड्राफ्ट cm dhami को सौंपी थी। 4 वॉल्यूम में 740 पन्नों का ड्राफ्ट, जिसको पहली मीटिंग में मंजूरी नहीं मिली। पहली मीटिंग शनिवार शाम को होती है, जिसमें मंजूरी नहीं मिलती है, और कल देर शाम कैबिनेट की बैठक में इस बिल को मंजूरी मिली है, जिसके बाद अब माना जा रहा है कि दिवंगत विधायकों को श्रद्धांजलि के बाद कल ucc बिल सदन में पेश किया जा सकता है।
तो ucc हर लिहाज से बेहद खास है क्योंकि उत्तराखंड की एक अलग आइडेंटिटी डेवलप होगी। आपको बता दें कि इस समय मात्र गोवा ऐसा राज्य है जहां पर ucc लागू, लेकिन अगर ucc लागू करने में उत्तराखंड सफल हो जाता है तो उत्तराखंड देश का पहला राज्य हो जाएगा जहां ucc लागू होगा। ग्राफिक्स के जरिए आपको चारुल बताएंगे कि क्या कुछ खास ucc में रहने वाला है।
बिल्कुल ग्राफिक्स के जरिए समझाते हैं कि आखिर क्या है uniform civil code. एक देश एक कानून यानी uniform civil code, जिस पर आपको याद होगा कि धामी सरकार ने विधानसभा चुनाव के दौरान भी इसे अपने मैनिफेस्टो में रखा था। सरकार आई और उसके बाद से इस पर काम शुरू हो गया। विवाह, तलाक, गोद लेने और संपत्ति में सभी के लिए एक नियम, ये सब कुछ इस कमेटी ने इस पर विचार किया जो कि ucc के अंदर आता है। परिवार के सदस्यों के आपसी संबंध और अधिकारों में समानता, ये सब कुछ होगा अगर ucc को लागू कर दिया जाता है उत्तराखंड में। जाति, धर्म या परंपरा के आधार पर नियमों में कोई रियायत जो है वो नहीं दी जाएगी, यानी एक देश एक कानून रहेगा। किसी भी धर्म का जो कानून है वो फिर लागू नहीं होगा। किसी भी धर्म विशेष के लिए अलग से कोई नियम नहीं दिया जाएगा अगर ucc लागू हो जाता है उत्तराखंड में। और देखिए, एक देश एक कानून का हम जिक्र कर रहे हैं। 27 मई 2022 को गठित की गई थी एक एक्सपर्ट कमेटी। कितनी बार बढ़ा कमेटी का कार्यकाल? क्योंकि 3 बार बढ़ा था, इसलिए 27 मई 2022 को जो कमेटी गठित की गई उसका कार्यकाल बढ़ा दिया गया। 27 नवंबर 2022 को 6 महीने के लिए इसका समय जो है वो एक बार फिर से बढ़ा दिया गया। और उसके बाद जब तीसरी बार ये बढ़ा तो तीसरी बार 27 मई 2023 को 4 महीने का कार्यकाल बढ़ा दिया गया था। जिस तरह हमने जिक्र किया कि 2.5 लाख सुझाव, 30 बैठकें, जिसके बाद 740 पन्नों का ड्राफ्ट जो है वो तैयार होता है। 27 सितंबर 2023 को फिर से 4 महीने का कार्यकाल जो है वो बढ़ा दिया जाता है। और ऐसे धीरे धीरे ये कमेटी जो है वो रिपोर्ट तैयार करती है। 26 जनवरी को 15 दिन के लिए कमेटी का कार्यकाल जो है वो एक बार फिर से बढ़ाया गया था। तो ये कितनी बार कार्यकाल बढ़ाया गया वो हम आपको बता रहे हैं। 27 मई 2022 को गठित की गई थी एक्सपर्ट कमेटी, जिसने लोगों से सुझाव लिए, बैठकें की, एक दूसरे के पास गए और उसके बाद कमेटी ने ये रिपोर्ट जो है वो तैयार की। ucc लागू होगा तो फिर क्या होगा? शादी, तलाक, संपत्ति और गोद लेने जैसे मामले, ये वो मामले हैं जिन्हें फिर एक साथ रखा जाएगा, यानी एक कानून के तहत इन पर काम किया जाएगा। हर धर्म में शादी तलाक के लिए अलग अलग कानून है। देखिए, अब ऐसे में इस्लाम क्योंकि शरिया कानून मानता है, ईसाइयों का अलग कानून है, हिंदू मैरिज एक्ट में अलग कानून है। ऐसे बिना तलाक के एक से ज्यादा शादियां जो है वो नहीं हो पाएंगी। यानी ucc जब लागू हो जाएगा तो उसके बाद क्या बदलाव आएंगे वो बताएंगे। शरीयत के मुताबिक जायदाद में बंटवारा जो है वो नहीं होगा, यानी शरीयत के हिसाब से जो है कानून इस्लाम का वो नहीं चलेगा, क्योंकि ये लगातार जिक्र किया जा रहा है एक देश एक कानून। धार्मिक मान्यताओं पर कोई फर्क हालांकि नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये इसलिए कहा जा रहा है कि कई सारे वर्ग ऐसे हैं जिन्होंने विरोध किया था ucc का। धार्मिक रीति रिवाजों पर इसका कोई असर नहीं पड़ेगा, ये सरकार की ओर से पहले ही क्लियर कर दिया गया था कि धार्मिक मान्यताओं से कोई छेड़छाड़ नहीं होगी। पंडित या फिर मौलवी करा पाएंगे शादी। लेकिन जो बदलाव है वो ये है कि अगर आप शादी कर रहे हैं, तलाक ले रहे हैं, तो इन सब के नियम जो है वो कानून के हिसाब से चलेंगे। पूजा, इबादत, वेशभूषा पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ये सब कुछ क्योंकि चल रहा है अगर ucc लागू होगा। चुनावी पैतरा क्या है? ucc को बीजेपी के घोषणा पत्र में जगह दी गई थी, जिस तरह हमने जिक्र किया कि इससे पहले ही धामी सरकार की ओर से कहा गया था, ये मैनिफेस्टो में भी रखा गया था। बीजेपी का बड़ा चुनावी वादा है ucc, जिसे अब वो पूरा कर रहे हैं, यानी जो मैनिफेस्टो में वादा किया गया था उसे अब लागू कर रहे हैं, यानी ucc लागू कर रहे हैं। ucc के समर्थन में ज्यादातर मतदाता है, क्योंकि ज्यादातर लोगों ने कहा कि ucc लागू होना चाहिए और अगर ucc लागू हो जाता है तो उत्तराखंड पहला राज्य बनेगा। हालांकि गुजरात सरकार इसे लागू करने पर विचार कर रही है। असम, पश्चिम बंगाल, केरल जैसे राज्यों में इसका असर जरूर देखने को मिलेगा अगर हम इसे देखें तो, क्योंकि एक चुनावी पैतरा है। ucc में मुस्लिम महिलाओं में तलाक का डर जो है वो खत्म हो जाएगा। हालांकि 3 तलाक भी लाया गया था, लेकिन ucc जब लागू हो जाएगा तो ये जो डर है कि 3 तलाक हो जाएगा या फिर तलाक दे दिया जाएगा, वो डर खत्म होगा। ucc को बीजेपी के घोषणा पत्र में जगह दी गई थी। तो सबसे अहम चीज है कि ये बदलाव है जो ucc लागू हो जाएगा तो सामने आएंगे। आगे की अपडेट देंगी सहयोगी पूजा।
चारुल, लगातार हम बता रहे हैं कि ucc में क्या कुछ खास रहने वाला है, लेकिन इसके अलावा पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश में क्या कुछ हो रहा है वो भी समझिए। उत्तर प्रदेश जहां पर आज उत्तर प्रदेश का अब तक का सबसे बड़ा बजट, जिसे मेगा बजट कहा जाएगा, पेश किया गया है। 7 लाख यानी कि 7 लाख से ज्यादा का ये बजट है, जिसमें 24,000 से ज्यादा की परियोजनाओं का ऐलान किया गया है। खास बात इस बजट में क्या रहने वाली है, अयोध्या और वाराणसी को सोलर सिटी के रूप में डेवलप करने की बात कही गई है। अयोध्या एयरपोर्ट के लिए 150 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं, जबकि प्रयागराज कुंभ आगामी दिनों में होने वाला है, जिसके लिए 2,500 करोड़ रुपए का आवंटन योगी सरकार की तरफ से किया गया है। वर्ग कोई छूट ना पाए, राम की झलक इस बजट में नजर आई है।
7.36 लाख करोड़ का ये बजट है जो योगी सरकार की ओर से पेश किया गया है। अब तक का सबसे बड़ा बजट जो कि वित्त मंत्री सुरेश खन्ना की ओर से पेश किया गया था। इसी के साथ सबसे अहम चीज है कि रामचरितमानस की चौपाई के साथ इसे शुरुआत किया गया और ये बजट जो है वो पूरी तरह से प्रभु राम को समर्पित है, ऐसा सीएम योगी आदित्यनाथ की ओर से कहा भी गया था। शुरुआत हो, अंत हो या फिर मध्य, हर जगह प्रभु राम का जिक्र इसमें किया गया है। इसमें तमाम कहा जा सकता है कि अलग अलग सेक्टर्स के लिए बजट अलॉट किया गया। वहीं एयरपोर्ट्स के डेवलपमेंट की बात भी की गई, जिसके लिए 150 करोड़ रुपए का बजट जो है वो आवंटित किया गया है। प्रदेश का राजकोषीय घाटा जो है 3.46% हो गया है। ये तमाम जिक्र जो है ये इस बजट के दौरान किए गए। कुंभ मेले के लिए अलग से बजट जो है वो अलॉट किया गया है। इसमें योगी सरकार की जो प्राथमिकताएं हैं उनका जिक्र भी किया गया। उत्तर प्रदेश में योगी सरकार का ये 8वां बजट, लेकिन अब तक का ये सबसे बड़ा बजट है, जिसे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि ये बजट प्रभु श्री राम को समर्पित है।
तो बेहद खास है ये बजट। अयोध्या सर्वांगीण विकास के लिए 100 करोड़ रुपए अलग से आवंटित किए गए हैं। कानपुर मेट्रो के लिए 395 करोड़ रुपए आवंटित हुए हैं, जबकि आगरा मेट्रो के लिए 346 करोड़। इसके साथ ही सबका साथ सबका विकास के नारे को चरितार्थ करने की बात भी कही जा रही है। साथ ही ये कहा जा रहा है कि अंत्योदय की भावना को साकार करता हुआ ये बजट है, क्योंकि राम राज्य की बात होती है तो सर्वांगीण विकास, चहुमुखी सौहार्द की बात होती है। और इसी दौरान जब इसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे योगी आदित्यनाथ, तो पीसी में उन्होंने कहा कि राम की परिकल्पना के साथ जब राज्य का संचालन होगा तो निश्चित है कि सौहार्द स्थापित होगा और संतुलन भी बना रहेगा। तो आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश इस समय ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के मामले में 14वें स्थान पर है और दूसरे स्थान पर आज नजर आ रहा है। पहले चौथे स्थान पे था, माफ कीजिएगा, अब दूसरे स्थान पे नजर आ रहा है। और उत्तर प्रदेश आगामी विकासशील परियोजनाओं के मद्देनजर ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की कार्यशैली पर और ज्यादा खरा उतरता हुआ नजर आ रहा है। योगी आदित्यनाथ ने इस दौरान इस बात को भी दोहराया कि हम उद्योगों का सर्वांगीण विकास हो, इसके लिए पूरा प्रयास करेंगे ताकि रोजगार का उत्थान और सृजन भी हो सके। इस दौरान जब सुरेश खन्ना बजट पेश कर रहे थे, उन्होंने ये भी गिनाया कि बजट के अंदर कितना एफडीआई यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट उत्तर प्रदेश के अंदर आया है और कितने पैसों की ग्राउंडिंग हुई है। यहां पर उन्होंने जब ग्राउंडिंग का जिक्र किया तो 12,000 करोड़ रुपए का वो जिक्र करते नजर आए हैं। और जब मैं ग्राउंडिंग कह रही हूं तो आपको क्या समझ रहा है? ग्राउंडिंग मतलब ऐसे तमाम योजनाओं को ग्राउंड पर उतारा जा चुका है जिनका या तो शिलान्यास हो गया है या तो उनके काम की शुरुआत हो चुकी है।
हमारी सरकार का 8वां बजट है। 7 बजट हम लोग इससे पहले प्रस्तुत कर चुके हैं और प्रत्येक ने अपने किसी एक थीम को लेकर के प्रदेश के लोक मंगल के लिए उस बजट को प्रस्तुत किया है। हमारा पहला जो बजट था वह 17-18 का, वह प्रदेश के अन्नदाता किसानों को समर्पित था। तो आज का जो बजट है, जो हमारे वित्त मंत्री जी ने प्रस्तुत किया है, वह बजट प्रभु श्री राम को समर्पित करते हुए लोक मंगल की उन भावनाओं को समर्पित किया कि हमारी सरकार का 8वां बजट है। 7 बजट हम लोग इससे पहले प्रस्तुत कर चुके हैं।
हमारे साथ सहयोगी अभिनव पांडे जुड़ गए हैं विधानसभा के बाहर से। अभिनव, कहा जा सकता है कि अब तक का सबसे बड़ा बजट जो है योगी सरकार ने पेश किया, हालांकि 8वां बजट है लेकिन अब तक का सबसे बड़ा बजट जिसे पूरी तरह से प्रभु राम को समर्पित बताया गया।
बिल्कुल, मैं बता दूं कि उत्तर प्रदेश सरकार ने आज बजट पेश किया है, जिसके बाद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा कि ये जो बजट है वो पूरी तरह से जो है आम नागरिकों के लिए समर्पित है, राम को समर्पित है। इसके अलावा पिंक बजट उन्होंने बताया, बहुत बड़ी बात कही उन्होंने कि जो पिंक मतलब महिलाओं को समर्पित है, उन बहू बेटियों को समर्पित है, जिनके लिए तमाम योजनाएं और इसमें जो है इम्प्लीमेंट किया जाएगा। पूरे प्रदेशवासियों को इस बजट को पेश करने के बाद उन्होंने धन्यवाद दिया। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये अब तक के इतिहास को, उत्तर प्रदेश के इतिहास में पंडित गोविंद बल्लभ पंत जो पहले मुख्यमंत्री हुआ करते थे, उसके बाद योगी आदित्यनाथ तक जो है सबसे बड़ा बजट इसको बताया जा रहा है, सबसे बड़ा बजट है ये। ये एक विशेषता, मैं पहले भी सुबह भी मैंने कहा था कि ये बजट जो है पूरी तरह से 2024 के चुनाव को लोक लुभावन बनाने के लिए होगा। अब देखना होगा कि विपक्ष के नेता अखिलेश यादव थोड़ी देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं, उसमें सरकार के इस बजट को, हालांकि कुछ ही देर पहले मैंने deputy chief minister Brajesh Pathak से बात की, उन्होंने कहा कि ये बजट जो है पूरी तरह से आप देखिए कि आम नागरिकों को लेकर जो है, एक कॉमन मैन को लेकर जो है ये बजट को बनाया गया है। और बहुत ही ज़्यादा सुख सुविधा के साथ साथ जो है जो तमाम योजनाएं हैं जो उत्तर प्रदेश सरकार की है, इसके अलावा आम नागरिकों के ध्यान में उनके रोजगार को लेकर, उनके रोड के उनको सुरक्षा को लेकर, उनकी शिक्षा को लेकर, उनके स्वास्थ्य को लेकर, ये तमाम योजनाओं को लेकर इस बजट को तैयार किया गया था। मुख्यमंत्री ने इस बजट को लेकर वित्त मंत्री सुरेश खन्ना के साथ साथ उनके प्रमुख सचिव और सभी का धन्यवाद भी दिया और साथ ही आम नागरिकों को भी जो है उन्होंने इस पर बार बार धन्यवाद देते हुए जोर दिया।
बिल्कुल बिल्कुल अभिनव, अगर बजट की खास बात पर गौर किया जाए तो नजर आता है कि राजकोषीय घाटे का जिक्र किया गया है। राजकोषीय घाटा 3.46 कर दिया जाएगा। और उसके अलावा मैं चाहूंगी कि आप ये भी बताइए कि किस तरीके से आध्यात्मिक कॉर्नर को टच करने की कोशिश की गई है, क्योंकि आगामी दिनों में प्रयागराज में कुंभ होने वाला है।
देखिए, बिल्कुल सबसे पहले यह है कि उन्होंने जो राजकोषीय घाटा है उसको कम करने की बात कही है कि वो घाटा जो है हम कम करेंगे। साथ ही आध्यात्मिक को लेकर 2025 में इलाहाबाद प्रयागराज में जो है वो महाकुंभ लगने वाला है, उसको लेकर है। इसके साथ जैसा कि सुबह हम लोग बात कर रहे थे कि कॉरिडोर बनाए जाएंगे, कई प्रकार के कॉरिडोर। इसके अलावा मथुरा में जो है कॉरिडोर बनाना है। इस मथुरा कॉरिडोर माँ विंध्यवासिनी के धाम पर ऑलरेडी कॉरिडोर की बन रहा है, वहाँ के लिए और बजट दिया गया है। पूरी ब्रीफिंग जब आप बजट की देखेंगे तो उस बजट में सबसे ज़्यादा जो है आध्यात्म को भी लेकर जो है खासा, हालांकि इसके पहले इतना सरकारें जो है वो आध्यात्म को लेकर या पर्यटन को लेकर इतना सचेत नहीं रहती थी, इतना बजट नहीं जारी होता था, लेकिन अब इस सरकार में 8वां बजट है योगी आदित्यनाथ का, उसमें अगर आप देखिए तो इसमें अध्यात्म को लेकर पिछले जो साल दर साल जो है बजट बढ़ाते ही जा रहे हैं और इस बार जो है अच्छा खासा बजट जो है वो अध्यात्म को लेकर है। सबसे ज़्यादा बजट जो है वो प्रयागराज में होने वाले कुंभ को लेकर है, जो महाकुंभ 2025 में लगने वाला है।
बहुत शुक्रिया अभिनव हमारे साथ जुड़ने के लिए, अहम जानकारी साझा करने के लिए। तो वक्त एक छोटे से ब्रेक का है, लेकिन ब्रेक के उस पार लगातार हमारे साथ बने रहिए, क्योंकि न्यूज रूम से तमाम अपडेट खबरों की जानकारी हम आपके साथ में साझा करते रहेंगे।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। बात करेंगे बजट सत्र की, जिसका आज तीसरा दिन है और आज केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने पेपर लीक मामले में एक बिल पेश किया है। जी हां, इस बिल के बाद आपको अक्सर याद होगा कि कई राज्यों में ऐसा होता था कि पेपर लीक हो जाते थे और उसके बाद परीक्षाएं रद्द करनी पड़ती थी। कई राज्यों में इसको लेकर बिल तो थे, लेकिन राष्ट्रीय स्तर पर इस पर कोई कानून नहीं था, जिस पर कानून बनाने के लिए आज बिल जो है वो लोकसभा में पेश किया गया और इस पर अब चर्चा की जाएगी। दरअसल ये प्रावधान बनाया गया है कि अगर कोई भी पेपर लीक के मामले में दोषी पाया जाता है तो उसे 10 साल की सजा दी जाएगी, 1 करोड़ का जुर्माना लगाया जाएगा। संसद के बजट सत्र का आज तीसरा दिन है। पेपर लीक को लेकर सरकार ने बड़ा कदम उठाया है। लोक परीक्षा विधेयक 2024 लोकसभा में पेश किया गया।
निशाना नहीं बनाया जाएगा। संगठित अपराध के खिलाफ कार्रवाई का प्रावधान इस बिल में नजर आने वाला है। तो बेहद खास है ये विधेयक, जिसमें नकल को लेकर के शिकंजा कसने का पूरा प्रावधान नजर आता है। सरकारी परीक्षाओं में गड़बड़ी और पेपर लीक पर नकल कसने के लिए सरकार बड़ा कदम उठा रही है।
हालांकि आपको बता दें कि हाल ही में हुई केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में इसको मंजूरी मिल चुकी है। विद्यार्थियों को निशाना नहीं बनाया जाएगा। कार्मिक, लोक शिकायत और पेंशन राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह इस विधेयक को सबसे पहले निचले सदन लोकसभा में पेश करते हुए नजर आए हैं। चलिए ग्राउंड जीरो का रुख करते हैं। आनंद हमारे साथ में जुड़े हुए हैं। आनंद, तीसरा दिन है आज और तीसरे दिन बड़ी बात इस लिहाज से क्योंकि देश में कई सारे युवा हैं जो परीक्षाएं देते हैं और डर सबसे ज्यादा ये कि पेपर लीक हो गया तो क्या करेंगे, नकल हो गई तो क्या करेंगे, हमारा भविष्य कहीं चौपट ना हो जाए। सरकार ने बड़ा इनिशिएटिव लिया है।
जी बिल्कुल, अगर बात की जाए भारत के भविष्य की तो वो बच्चे जो कि एग्जाम देते हैं कहीं ना कहीं उनके दिलों में हर बार एक टेंशन रहती है। अगर उस टेंशन की बात की जाए तो कहीं पेपर लीक ना हो जाए और किसी प्रकार की समस्या जिसके चलते वो पेपर दोबारा लीक ना हो जाए। लेकिन आपके चैनल news India के पास वो बिल है जो कुछ देर पहले ही लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया गया है, जिसकी अगर बात की जाए तो 7 चैप्टर है इसमें और ये तमाम संगठित अपराध जो कि पेपर लीक से लेकर तमाम चीज़ों को कहीं ना कहीं कठोर दंड परिणाम के साथ बातें करता है कि जो भी इसमें शामिल है उनके खिलाफ तमाम सख्त कार्रवाई की जाएगी। और उसके साथ साथ अगर बात की जाए तो डीएसपी लेवल से ऊपर का अधिकारी, यानी डीएसपी या उससे ऊपर का, यानी जो गेस्टेड अधिकारी होते हैं, ये उसकी जांच करेंगे और उसको कहीं ना कहीं एक सख्त और प्रॉपर जांच के बाद उनको पूरा परिणाम पहुंचाया जाएगा। जी पूजा।
बिल्कुल आनंद, इस दौरान प्रावधान का जिक्र किया जा रहा है और लगातार बात हो रही है। अगर सजा की बात करें तो 1 से 10 साल की सजा का प्रावधान है इसमें आनंद।
जी, मैंने आपसे कहा कि लगातार सरकार कोशिश कर रही है कि किस प्रकार के संगठित अपराध को रोका जा सके और उसको रोकने को लेकर जो मेजर्स उठाए जा रहे हैं वो इतने सख्त होते हैं कि आप देखिए 7 से 10 साल, और उसके साथ साथ जब अगर कोई जांच करेगा वो गेस्टेड अधिकारी होता है, डीएसपी, अगर डीएसपी लेवल के ऊपर की बात की जाए वो तमाम अधिकारी गेस्टेड लेवल के होते, तो कहीं ना कहीं इस जांच में किसी प्रकार की लेन देन या किसी प्रकार की गुंजाइश जो कि जांच में प्रभावित कर सके वो नहीं होती। यही कारण होता है कि इसमें इस जांच को एक डीएसपी यानी गेस्टेड लेवल के अधिकारी की जांच की गई और जो इसमें पाया जाता है अगर गिल्टी तो उसको 7 से 10 साल की सजा होगी, जो बेहद ही गंभीर चीजों को लेकर सरकार आगे बढ़ रही है। कहीं ना कहीं कोशिश की जा रही है जो भी विद्यार्थी अपने भविष्य को लेकर एक कहीं ना कहीं जो मजबूत कदम उठाते हैं तो उन कदमों को पीछे ना हुआ जा सके और कहीं ना कहीं उनकी जो भविष्य सुधरेगा।
आनंद, एक चीज और समझना चाहेंगे आपसे।
तो
बिल्कुल आनंद, ये समझना चाहेंगे आपसे कि क्या लगता है कि इसकी जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि कई राज्यों में तो ऐसे कानून थे लेकिन राष्ट्रीय स्तर पर ऐसा कोई कानून नहीं था। कई बार ऐसा हम देखते थे कि पेपर लीक हो जाता था, परीक्षाएं रद्द हो जाती थी, जिसका खामियाजा जो स्टूडेंट्स हैं उन्हें भुगतना पड़ता था। इसीलिए इस बिल को लोकसभा में पेश करने की जरूरत पड़ी।
जी बिल्कुल, आप जिस राज्य की बात कर रही थी वो राजस्थान था। आपने कई देखे उसमें कि पेपर्स लीक हुए और उसके बाद वो रद्द हुए। कहीं ना कहीं वो तमाम स्टूडेंट्स के साथ धोखा था जिन्होंने एग्जाम को लेकर लगातार तैयारी की थी और जब तैयारी के बाद वो एग्जाम देते हैं तो कहीं ना कहीं जब ये खबर सामने आती कि वो लीक हो गया था या कहीं संगठित अपराध के चलते वो कैंसिल हो गया था, जिसके बाद राजस्थान में जब सरकार का परिवर्तन हुआ, जब बीजेपी सरकार बनी वहां, तो एसआईटी को लेकर एक गठित किया गया और तमाम जांचों को करेगा कि पेपर लीक हुए तो किसने किए, उनके कैसे राजनीतिक संबंध रहे और तमाम चीजों को जांच पड़ताल करेगा। लेकिन कहीं ना कहीं वो सवाल पूरे देश में उस वक्त उठ रहा था कि कैसे ये जो पेपर लीक होता है वो तमाम देश के भविष्य यानी उन बच्चों के साथ खिलवाड़ करता है, उनकी मेहनत के साथ खिलवाड़ करता है। तो इसको लेकर कहीं ना कहीं एक कठोर कानून लाना चाहिए, जिसके बाद अब भारत सरकार इसको लेकर आ चुकी है और लोकसभा में इसको पेश कर दिया गया है। जी
आज केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने इस बिल को पेश तो किया है, लेकिन इसके बाद हम ये समझना चाहेंगे कि ये कानून जब बन जाएगा तो उसके बाद अगर हम ओवरऑल देखें, क्योंकि आपने बताया कि आपके पास वो बिल की कॉपी भी है, तो क्या क्या प्रावधान इसमें रखे गए हैं आनंद?
जी बिल्कुल, अगर बात की जाए तमाम प्रावधानों की तो उसमें अगर कुल बिल की बात की जाए तो 7 चैप्टर हैं और कई ABCD करके प्रोविजंस दिए गए हैं, जिसमें तमाम चीज़ों के व्याकरण किया गया, कैसे कैसे इस अनुरूप किया जाएगा। पहले जांच की जाएगी, जांच कौन करेगा, वो एक गेस्टेड लेवल का अधिकारी होगा, यानी DSP level से ऊपर का अधिकारी होगा। जब वो जांच करेगा तमाम चीज़ों को देखेगा, वो उन पहलुओं को देखेगा कि उस पेपर लीक में कौन व्यक्ति शामिल है, उनके द्वारा क्या है और क्या इसमें कोई राजनीतिक षड्यंत्र है या राजनीति से कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है। तो उन तमाम चीज़ों को जांच करने के बाद वो जो भी चार्जशीट पेश करेगा कोर्ट में, तो उसके बाद अगर वो चीज़ सत्यापित होती है, कोर्ट उसको मानता है कि वो चीज़ सही है, तो उसमें कम से कम 7 से 10 साल तक की सजा हो सकती है। और उस तमाम जो एक पूरा नेक्सस चलता है एक पेपर लीक को लेकर, उनमें अंकुश लगाने को लेकर भारत सरकार ने बड़ा कदम उठाया, जिसको केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने लोकसभा में पेश किया। और उम्मीद कर सकते हैं अब इस बिल के बाद जो तमाम आप चीजें देखती थी कि बच्चों के पेपर लीक के चलते वो पेपर रद्द हो गया, बच्चे कहीं ना कहीं इसको लेकर एक दिलों में पीड़ा रहती थी कि कई बार मेहनत करने के बाद भी उनके पास वो अंक नहीं आते थे। और आपको एक इंसिडेंट बिहार का भी याद रहा होगा, जब एक टॉपर उनसे जब पूछा गया कि आपने किस किस की पढ़ाई की है तो वो उसको बता भी नहीं पाई। तो कहीं ना कहीं उन बच्चों के भविष्य से खिलवाड़ है ये जो मेहनत करते हैं, तो उसको लेकर तभी से ही लगातार सरकार कहीं ना कहीं एक आवाज उठ रही थी कि इस प्रकार का कोई बिल लाना चाहिए, जिसके बाद अब सरकार लेकर आई है। तो उम्मीद कर सकते हैं आगे किसी भी प्रकार के देश के भविष्य, जो बच्चे पढ़ाई करते हैं उनके भविष्य से खिलवाड़ नहीं हो पाएगा। जी।
बहुत शुक्रिया आनंद हमारे साथ जुड़ने के लिए, अहम जानकारी साझा करने के लिए। आवाज का जिक्र हो रहा है तो आवाज एक और है जो कि वाराणसी से यानी कि काशी से उठ रही है और आवाज इस बात की कि आज सुप्रीम सुनवाई है ज्ञानवापी मामले में। एएसआई सर्वेक्षण के मामले को लेकर के सुप्रीम सुनवाई होनी है। हालांकि कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं क्योंकि एएसआई सर्वेक्षण का यहां पर जिक्र हो रहा है। व्यास जी तहखाने में पूजा की इजाजत थी और पूजा लगातार जारी रहेगी। फिलहाल ज्ञानवापी परिसर में पूजा की अनुमति और पूजा लगातार जारी। आपको बता दें कि एएसआई सर्वेक्षण जिसमें जीआरपी टेक्निक का इस्तेमाल किया जा रहा है, ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रेडार टेक्निक का इस्तेमाल, जिसमें किसी भी इमारत को खुर्द-बुर्द किए बिना उसके नीचे संरचना किस तरीके की है इसका पता लगाया जा सकता है। हालांकि हिंदू पक्ष ने जीआरपी टेक्निक का उल्लेख कर दिया है, लेकिन उस उल्लेख के बाद भी मुस्लिम पक्ष चाहता है कि इस मामले में सुनवाई हो, तो आज सुप्रीम सुनवाई का इंतजार सभी को।
तो देखिए, कई मायनों में सुनवाई जो है वो बेहद अहम होने वाली है, क्योंकि 2022 में कोर्ट ने आदेश दिया था और वजूखाने को सील कर दिया था। अब 10 तहखाने हैं जिनका एएसआई सर्वेक्षण भी होना है और ये कहा जा रहा है कि मांग की जा रही है दरअसल कि आपको याद होगा कि मुस्लिम पक्ष की ओर से कहा गया था कि ये फव्वारा जो दिख रहा है ये दरअसल ये एक फव्वारा है, जिसे हिंदू पक्ष का कहना है कि दरअसल ये शिवलिंग है, जिसे मुस्लिम पक्ष जबरदस्ती फव्वारा दिखाने की कोशिश कर रहा है। अब इसको लेकर एएसआई सर्वेक्षण कराने की मांग की जा रही है ताकि हिंदू पक्ष ये साबित कर पाए कि दरअसल मुस्लिम पक्ष जिसे फव्वारा कह रहा है वो वाकई में शिवलिंग है। आपको याद होगा मुस्लिम पक्ष लगातार ये अपील करता रहा है कि वजू खाने का सर्वेक्षण ना कराया जाए और इसके आसपास जो 10 तहखाने हैं उनका भी वैज्ञानिक सर्वे जो है यानी सर्वेक्षण जो है वो ना कराया जाए। आज इस मामले में सुप्रीम सुनवाई होनी है। 2022 से ये पूरा एरिया जो है वो सील किया गया था कोर्ट के ऑर्डर पर। अब मामला एक बार फिर से सुनवाई के लिए विचाराधीन है। सुप्रीम कोर्ट में आज इस पर सुनवाई होनी है, लेकिन इस सुनवाई से अब हिंदू पक्ष को और ज्यादा उम्मीदें इसलिए बढ़ गई हैं क्योंकि पिछली सुनवाई में आपको याद होगा जिस तरह से पूजा की इजाजत मिली थी उसने हिंदू पक्ष का हौसला बढ़ा दिया था। अब एक बार फिर से हिंदू पक्ष को ये उम्मीद है कि कोर्ट का फैसला उनके पक्ष में आएगा और सर्वेक्षण की इजाजत जो है वो कोर्ट की ओर से दे दी जाएगी।
तो ज्ञानवापी का यह मामला बेहद खास, क्योंकि जिस तरीके से काशी विश्वनाथ मंदिर पे अगर आपका फोकस रहे तो आपको पता होना चाहिए कि गेट नंबर 4 जहां पर नंदी लगातार बैठे हुए हैं और वो वजू खाने की तरफ देख रहे हैं, वो वजू खाना जो कि परीक्षण के लिए खोला गया था, जहां पर कथित शिवलिंग, जिसे मुस्लिम पक्ष शिवाकृति नहीं बल्कि फव्वारा कह रहा है, और एएसआई सर्वेक्षण के बाद ये पता चला कि भाई अगर ये कथित शिवलिंग नहीं बल्कि फव्वारा है तो फिर इसमें होल क्यों नहीं है।
हमारे साथ सहयोगी मदन जुड़ गए ज्यादा अपडेट के साथ। मदन, आज कितने बजे सुनवाई होनी है, क्योंकि बेहद अहम है। हिंदू पक्ष लगातार कहता रहा है कि वजू खाने में ये शिवलिंग मौजूद है, लेकिन मुस्लिम पक्ष ने दावा किया कि शिवलिंग नहीं फव्वारा है। इस लिहाज से बेहद अहम है आज की सुनवाई।
बिल्कुल, जिस तरह से अगर बात किया जाए तो ज्ञानवापी मामले में जो है आज अहम सुनवाई जो है लगभग 2:30 बजे के आसपास जो है फास्ट ट्रैक कोर्ट में होनी है, जिसमें के हिंदू पक्षकार के द्वारा ये कहा गया है कि जो बजखाना है, बजखाना है जो कथित शिवलिंग है वो शिवलिंग है। वहीं अंजुमन इंतजामिया का
कहना था कि ये फव्वारा है, इस पर लगातार कहा जाए तो जिला जज की अदालत में भी सुनवाई हुई और अब जो है सुप्रीम कोर्ट में जो है इस मामले पे जो है सुनवाई होनी है कि जो सील बजूखाना है उसकी जो है फिर से जो है सर्वे कराई जाए। वहीं जिला जज की अदालत में भी जो है एक याचिका डाली गई है अंजुमन इंतजामिया की तरफ से कि जो एसआई ने जो सर्वे किया है उस सर्वे पे जो है एक बार फिर से विचार करने की जरूरत है। तो ऐसे में कहा जाए तो फास्ट ट्रैक कोर्ट में जो है 2:30 बजे सुनवाई होगी और ये तय होगा कि क्या जो मांग की गई है हिंदू पक्षकार के द्वारा फिर से जो है बजूखाने के सर्वे को लेकर के, तो उस पर क्या होता है। और सिर्फ ये बात जो है विजय शंकर रस्तोगी जो मूल बात है उनके द्वारा जो है एक याचिका डाली गई जिसमें संपूर्ण ज्ञानवापी के सर्वे को लेकर के जो है मांग की गई है। तो 2:30 बजे जो है फास्ट ट्रैक कोर्ट में जो है सुनवाई होगी।
ठीक है मदन, अगर सर्वेक्षण की बात की जाए तो बीते दिनों देखिए जिस तरीके से विष्णु शंकर जैन भी कहते नजर आए कि एएसआई ने अपनी रिपोर्ट सौंप दी, रिपोर्ट सौंपने के बाद हाईकोर्ट में मुस्लिम पक्ष जाता है, वहां पर याचिका दायर करता है, याचिका खारिज हो जाती है। अब मामला सुप्रीम कोर्ट में है। जीपीआर टेक्निक का जिक्र एएसआई बार बार कर चुका है। मुस्लिम पक्ष की दलील की सर्वेक्षण तो हो लेकिन इमारत को खुर्दबुर्द ना किया जाए। एएसआई कह रहा है कि जीपीआर टेक्निक के जरिए खुर्दबुर्द किए बिना सर्वेक्षण को अंजाम दिया जा सकता है। तो क्या यह माना जाए कि याचिका की सुनवाई तो जरूर होगी लेकिन एक पक्ष का पलड़ा भारी है?
बिल्कुल, अगर कहा जाए जिस तरह से जो है विष्णु शंकर जैन ने जो कहा था कि एएसआई सर्वे से जो कराई जाए, वहीं एक ये भी था कि जो एएसआई जो सर्वे करेगी, सुप्रीम कोर्ट ने इसमें कहा था कि जो वहाँ पे कथित शिवलिंग जिसको बताया जा रहा है, जिसको हिंदू पक्षकार का शिवलिंग बता रहे हैं, जिसको मुस्लिम पक्षकार जो है उसको बजूखाने में जो है उसको फव्वारा बता रहे हैं, तो वो उसको जो है बिना कहा जाए कि खरोच किए बिना जो है उसकी सर्वे की जाए। तो इस पर जो है अब जो है कहा जाए तो सुप्रीम कोर्ट में इसकी सुनवाई होनी है। विष्णु शंकर जैन के द्वारा जो है ये याचिका डाली गई है। वहीं एक बड़ी खबर आपको एक बता दूं कि आज जो है ये जिला जज की अदालत में जो है राकेश सिंह के द्वारा भी एक याचिका डाली गई है जिसमें ये कहा गया है कि जो तहखाना है उसमें जो है 2 तहखानों की सर्वे नहीं हुई है। ये न्यूज इंडिया अपने चैनल पे एक्सक्लूसिव खबर बता रहा है कि अभी अभी जो है एक याचिका डाली गई है जिसमें ये कहा गया है, अनुपम द्विवेदी जो अधिवक्ता है राकेश सिंह के, उन्होंने एक याचिका डाली है। उन्होंने कहा है कि जो तहखाने हैं उसमें अभी भी जो है एएसआई के 2 तहखानों की सर्वे नहीं हुई है। ये बड़ी बड़ी खबर जो है न्यूज इंडिया अपने दर्शकों को बता रहा है, एक्सक्लूसिव खबर है जी।
मदन, जिन दो तहखाने का जिक्र किया गया है इस याचिका में, उसको लेकर ये समझना चाहेंगे कि कुल मिलाकर आज सुप्रीम कोर्ट में भी जो सुनवाई होनी है उसमें 10 तहखाने का जिक्र किया गया है कि एसआई से इनका सर्वेक्षण कराया जाना चाहिए। तो क्या ये याचिका इससे अलग जो डाली गई है, इनमें दो तहखाने जिनका जिक्र किया गया उनका मामला क्या है?
हाँ बिल्कुल, जिस तरह से कहा जाए कि एएसआई ने जो सर्वे किया था उसमें अभी जो है व्यास जी के तहखाने के का जो है सिर्फ सर्वे हुआ है, वहीं अंदर में जो है अभी दो तहखाने और जो है जो पत्थर से सील किए गए हैं उनको जो है तोड़ करके हटा करके सर्वे करने की मांग जो है राखी सिंह के द्वारा जो है की गई है। जिला जज की अदालत में जो है याचिका डाली गई है और इस पर जो है आज याचिका डाली गई है, जो है कल इस पे जो है अहम सुनवाई हो सकती है। तो ये जो है एक बड़ी खबर जो है इसमें बता रहे हैं। हालांकि सुप्रीम कोर्ट में भी इसके लेकर के एक याचिका डाली गई थी कि बजूखाने में जो वहां पे जो वॉल है, आर्टिफिशियल वॉल है, उसको हटा करके जो है सर्वे किया जाए, तो ये चीजें हैं। वहीं तीसरी जो है मूल बात जो है हमने बताया था विजय शंकर रस्तोगी वाली जो आज फास्ट ट्रैक कोर्ट में होनी है, उसमें संपूर्ण ज्ञानवापी के सर्वे को लेकर के कि एएसआई से संपूर्ण ज्ञानवापी का सर्वे कराया जाए, तो इन मांगों को लेकर के जो है
बिल्कुल, देखिए मदन, हम सर्वेक्षण की लगातार जिक्र कर रहे हैं कि सर्वेक्षण पर एएसआई सर्वेक्षण को लेकर के सुनवाई भी होने वाली है, लेकिन मैं भी ये समझना चाहूंगी और साथ में दर्शक भी ये जानना चाहेंगे कि एएसआई ने अपनी एक सर्वे रिपोर्ट हाईकोर्ट में दाखिल करी थी, जिला कोर्ट में भी वो रिपोर्ट दाखिल की गई थी, सीलबंद लिफाफा था। क्या उस रिपोर्ट को आधार बनाते हुए ही आगामी सुनवाई होगी? क्या उन साक्ष्यों को पेश किया जाएगा जिसमें 32 शिलालेखों का जिक्र किया जा रहा है, साथ में हिंदू संस्कृति की जो भी चिन्ह मिले हैं उनका जिक्र किया जा रहा है, स्वास्तिक हो, त्रिशूल हो या फिर घंटियां हो, इस बात का जिक्र किया जा रहा है। क्या इनको प्रोजेक्ट किया जाएगा, उसे आधार बनाया जाएगा क्या?
एएसआई ने जो सर्वे किया है और सर्वे के दौरान जो है तमाम साक्ष्य मिले हैं, उन साक्ष्य को आधार बना करके जो है आगे की जो है लड़ाई जो है हिंदू पक्षकार के द्वारा लड़ी जा रही है। उस तमाम साक्ष्यों को जो है कहा जाए कि आधार बनाया जा रहा है, क्योंकि अगर कहा जाए 839 पन्ने का एएसआई ने जो है सर्वे रिपोर्ट अभी दाखिल किया था, उसमें तमाम ऐसे हिंदू देवी देवताओं के चिन्ह मिले थे। कहा जाए तो जो पिलर के जो निशान मिले थे, वहीं कहा जाए तो हिंदू देवताओं के प्रतीक मिले थे, कमल के चिन्ह के निशान मिले थे, हाथी के चिन्ह के निशान मिले, तमाम ऐसे साक्ष्य जो है वहां पे मिले थे, जिसको आधार बना करके जो है अब हाईकोर्ट में भी जो है इसकी जो है लड़ाई लड़ी जा रही है और इसको एक मेन आधार बना करके जो है अब इस पे क्या हो रहा है। जी।
बहुत शुक्रिया मदन हमारे साथ जुड़ने के लिए, अहम जानकारी साझा करने के लिए। इस बीच मायानगरी मुंबई से बड़ी खबर सामने आ रही है, भड़काऊ भाषण देने वाले की खैर नहीं और ताजा तरीन नाम सलमान अजहरी का है। गुजरात एटीएस ने सलमान अजहरी को गिरफ्तार कर लिया है। बेहद बड़ी और अहम अपडेट आपको दे रहे हैं। मुफ्ती सलमान अजहरी पर कई धाराओं में केस दर्ज है और यह पहली बार नहीं बल्कि कई बार मुफ्ती अजहरी इसी तरीके के भड़काऊ बयान देता रहा है, भड़काऊ भाषण देता रहा है। घाटकोपर पुलिस स्टेशन के बाहर भारी हंगामा भी देखने को मिला है।
बिल्कुल इस वक्त की बड़ी खबर आपको याद होगी, मुफ्ती का भड़काऊ भाषण। मुफ्ती सलमान अजहरी ने जिस तरह से भड़काऊ भाषण दिया था मैदान में, उसके बाद चौतरफा इसका विरोध होने लगा था। एक बड़ा अपडेट यह है कि गुजरात एटीएस ने इसे गिरफ्तार कर लिया है और कई धाराओं में इस पर केस दर्ज किया गया है। घाटकोपर पुलिस स्टेशन के बाहर हंगामा भी देखने को मिला। मुफ्ती के समर्थक दरअसल थाने के बाहर हंगामा कर रहे हैं। कल एटीएस ने गिरफ्तारी की थी मुफ्ती की और उसके बाद लगातार विरोध कर रहे हैं उसके समर्थक और स्टेशन के बाहर यानी पुलिस स्टेशन के बाहर ये उनके समर्थक हैं जो कि मौजूद है और हंगामा कर रहे हैं, इस गिरफ्तारी का विरोध कर रहे हैं समर्थक। मुफ्ती अब से पहले भी विवादित बयान देता रहा है, लेकिन इस बार जो बयान रहा उसको लेकर गुजरात एटीएस ने उसे गिरफ्तार किया और तभी से मुफ्ती के समर्थक लगातार हंगामा कर रहे हैं।
आपको मैं बता रहा हूं, मैं कोई क्रिमिनल नहीं हूं और न ही किसी क्राइम पर मुझे यहां लाया गया। हाँ, मेरी तकरीर के मुतालिक जो तहकीकात इनको करनी है वो कर रहे हैं, हम भी इनका कोऑपरेट कर रहे हैं, आपको भी करना चाहिए। और ये जो ट्रैफिक को और ये सब माहौल को जिस तरह से आपको मैं बता।
है, इसका विरोध किया जा रहा है। मुफ्ती के समर्थक लगातार इसका विरोध कर रहे हैं और घाटकोपर पुलिस स्टेशन के बाहर भारी हंगामा देखने को मिल रहा है। यहाँ पर मुफ्ती अपने समर्थकों को समझाता भी नजर आता है। मुफ्ती सलमान अजहरी जो कि अपने विवादित और भड़काऊ भाषणों की वजह से पिछले कुछ समय से चर्चाओं में भी रहा है। दरअसल जो भाषण उसके द्वारा दिया गया था संबोधन के दौरान वो सुनाया भी नहीं जा सकता है और ये विवादित भाषण जिसके बाद गुजरात एटीएस उसे गिरफ्तार करती है। इस गिरफ्तारी का मुफ्ती के समर्थक विरोध करते हैं और ये वही समर्थक हैं जो उस भड़काऊ भाषण को सुनकर तालियां बजा रहे थे।
तो सदन के अंदर आज बहुत कुछ घटित होने वाला है। सदन के अंदर अहम बिल लेकर के आएंगे गृह मंत्री अमित शाह, और ऐसा वैसा बिल ये नहीं है। पंचायती राज, गांव के उत्थान का जिक्र लगातार केंद्र सरकार यानी कि मोदी सरकार करती आई है और इस बिल में भी उसी के साक्ष्य नजर आएंगे। सरकार कई बार कह चुकी है कि शक्तियों के विकेंद्रीकरण पे हमारा भरोसा है और पंचायती राज सिस्टम को और ज्यादा मजबूत करते हुए शक्ति के विकेंद्रीकरण पर फोकस किया जाएगा। तो जम्मू कश्मीर में पंचायती राज सिस्टम को लागू करने के लिए बिल लाया जाएगा। आपको बता दें कि सबसे पहले राजीव गांधी इस बिल को लेकर के आए थे, तब राज्यसभा में मत ना होने की वजह से वो पास नहीं हो सका था, लेकिन इस समय देश के अंदर कई राज्यों के अंदर संचालित पंचायती राज सिस्टम व्यवस्था लेकिन अब जम्मू कश्मीर में भी लागू होगी, क्योंकि अमित शाह इस बिल को इंट्रोड्यूस कर देंगे।
बिल्कुल, गृह मंत्री अमित शाह ये अहम बिल लेके आने वाले हैं। जम्मू कश्मीर में पंचायती राज सिस्टम को लेकर बिल लाएंगे गृह मंत्री अमित शाह। दरअसल देखिए, कश्मीर के मुद्दे पर विपक्षी पार्टियां लगातार बीजेपी को घेरती भी रही हैं और आपको धारा 370 का मुद्दा जरूर याद होगा, लेकिन बीजेपी की ओर से हमेशा कहा गया कि कश्मीर का विकास किया जाएगा और कश्मीर के विकास को लेकर बीजेपी प्रतिबद्ध है, ऐसा लगातार किया गया। चुनाव आयोग की ओर से भी कहा गया था कि जल्द ही यहाँ पर चुनाव करा लिए जाए। अब फिलहाल अगर हम बात कर लें, क्योंकि सत्र चल रहा है, तो ऐसे में गृहमंत्री अमित शाह एक अहम बिल लेकर आने वाले हैं। लोकसभा में अहम बिल पेश करेंगे गृहमंत्री अमित शाह। जम्मू कश्मीर में पंचायती राज सिस्टम को लागू करने से जुड़ा हुआ है ये बिल। चलिए बात करते हैं एक और बड़ी खबर की, जो कि चुनाव आयोग के सख्त निर्देश से जुड़ी हुई है। दरअसल चुनाव आयोग ने सख्त निर्देश दिया है राजनीतिक पार्टियों को और कहा है कि चुनाव प्रचार में बच्चों का इस्तेमाल ना करें। इस वक्त की बड़ी खबर, चुनाव आयोग ने एक बड़ा कदम उठाया है और राजनीतिक दलों को सख्त निर्देश देते हुए कहा है कि किसी भी चुनाव प्रचार में बच्चों का इस्तेमाल ना करें।
तो इस वक्त की बेहद बड़ी अपडेट आपको बता रहे हैं। चुनाव आयोग के सख्त निर्देश, हिदायत है राजनीतिक दलों को। अमूमन देखने को मिलता था कि स्कूली बच्चों का इस्तेमाल चुनाव प्रचार में जागरूकता लाने के लिए और भी तमाम चीजों के लिए किया जाता था, लेकिन अब चुनाव आयोग तो उनके पेरेंट्स को जागरूक करने के लिए इस्तेमाल करेगा बच्चों का, या यूं कहें कि माध्यम बनाएगा, लेकिन राजनीतिक दल ऐसा नहीं कर पाएंगे। राजनीतिक दलों को सख्त निर्देश है चुनाव आयोग के कि बच्चों का प्रयोग चुनाव प्रचार में नहीं होना चाहिए, क्योंकि बच्चों का मन जो है वो बहुत कोमल होता है और बच्चों के मन पर किसी एक विशेष दल की छाप नहीं पड़नी चाहिए।
तो न्यूज रूम की तमाम खबरों से हमने आपको अपडेट कराया, दिन भर की ताजा तरीन खबरों से अपडेट कराया और बताया कि क्या कुछ घटित हो रहा है और जो घटित हो रहा है उसके मायने क्या हैं। फिलहाल इस बुलेटिन में खबरों का सफर यहीं तक। बुलेटिन के उस पार ताजा अपडेट्स के लिए देखते रहिए News India, क्योंकि हम हैं राष्ट्र की आवाज।